Hello Dosto, मैं राहुल और मेरे पास है iPad 9 generation और आज के शुरू में जो है मैं iPad OS के बारे में बात करूंगा। iPad OS में जो हमें काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाता है। मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख पाएंगे मेरे पास जो है iPad 9 generation है और यहाँ पर जो iPad OS है वो है 15.1। बेसिकली 15.1 जो है अभी सब में अपडेट आ गया है। अगर आपके पास iPad 8 generation या फिर 7 हो या फिर 6 है या फिर उससे भी बिलो का है, सब में आपको iPad OS देखने को मिल जाएगा 15.1 का। तो ये वीडियो जो है आप सभी के लिए एक बिगिनर्स के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये वीडियो आप स्टे एंड तक देखिए, जिससे आपको पता जाएगा iPad OS में जो है क्या-क्या फीचर दिया गया है। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लिया, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर देगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go. So friends, शुरुआत करते हैं कुछ बेसिक फीचर्स से। जैसे कि यहाँ पर आपको नेविगेशन बटन देखने को नहीं मिलता है, बट आप यहाँ पर जो है नेविगेशन जेस्चर्स के थ्रू नेविगेशन का मजा उठा सकते हैं। यहाँ पर दो नेविगेशन जेस्चर्स आपको देखने को मिलता है, एक होम बटन और एक यहाँ पर जो है टच। यहाँ पर सबसे पहले होम बटन की बात कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर यूट्यूब को ओपन करता हूँ। अगर मुझे बैक करना है तो सिंपली यहाँ पर जो है होम बटन को प्रेस करूंगा और यहाँ पर देखिए होम में आ जाता हूँ। और अगर रिसेंट टैब को लाना है तो डबल बार होम बटन को प्रेस करता हूँ और यहाँ पर देखिए रिसेंट टैब आ जाता है। बट यहाँ पर जो है होम बटन को ज़्यादा बार प्रेस करने से हो सकता है होम बटन का जो है लाइफ थोड़ा सा कम हो जाए, तो आप यहाँ पर जेस्चर्स के थ्रू भी जो है इसको कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर यूट्यूब को ओपन करता हूँ। अगर मुझे यूट्यूब से बैक होना है तो सिंपली मैं इस तरीके से स्वाइप अप करूंगा और यहाँ पर बैक हो जाऊंगा। स्वाइप अप करके होल्ड करूंगा तो यहाँ पर देखिए रिसेंट टैब आ जाता है। तो ये जो है दूसरा मेथड है। तीसरा मेथड बात करूं तो यहाँ पर जो आप फाइव फिंगर का यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर फाइव फिंगर से कुछ इस तरीके से करते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर बैक हो जाता है, और फाइव फिंगर से कुछ इस तरीके से करके आप होल्ड करते हैं तो यहाँ पर देखिए रिसेंट टैब आ जाता है। इवन यही नहीं, यहाँ पर जो है यूट्यूब ओपन है। अगर यहाँ पर जो है जितने भी एप्लीकेशन ओपन है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए कितने सारे एप्लीकेशन ओपन है। अगर आप यहाँ पर स्विच करना चाहते हैं एप्लीकेशन टू एप्लीकेशन तो स्विच कर सकते हैं। आपको जो है साइड से स्लाइड करना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर देखिए काफ़ी इजी तरीके से आप यहाँ पर जो है स्विच कर पाएगा। इवन यहाँ पर जो है बैक करना है तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं यूट्यूब पेज पे ओपन हूँ और यहाँ पर मैं जो है एक वीडियो प्ले कर लेता हूँ फटाफट से। यहाँ पर इसको प्ले करता हूँ। प्ले करने के बाद अगर आपको यहाँ पर बैक करना है तो सिंपली आप यहाँ पर जो है पॉज कीजिए। पॉज करने के बाद यहाँ पर जो है आप बैक कर दीजिए और यहाँ पर देखिए बैक हो जाएगा आपका। मैं बैक करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर जो है बैक हो जाएगा। तो ये काफ़ी ईजी है। इवन यहाँ पर जो है आपको पिक्चर एंड पिक्चर मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जी हाँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर यूट्यूब को वीडियो प्ले कर लेता हूँ, बट ये जो है सिर्फ सफारी पे काम करता है। तो मैं यहाँ पर यूट्यूब पे वीडियो प्ले कर लेता हूँ। कोई भी वेबसाइट में ये वर्क करेगा अगर वो वेबसाइट सपोर्ट करता है।
और इसको मैं फुल स्क्रीन करता हूँ। फुल स्क्रीन करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर मैं इस पर टैप करता हूँ, यहाँ पर मैंने टैप किया, टैप करते ही ये देखिए picture in picture mode enable हो गया। अब मैं होम बटन पे आ जाता हूँ और यहाँ पर देखिए picture in picture mode enable है। यहाँ पर मैं वीडियो भी देख सकता हूँ, साथ साथ कोई भी काम भी कर सकता हूँ। और अगर मुझे इसे हाइड करना है तो सिंपली यहाँ पर हाइड कर सकता हूँ। अगर मैं सॉन्ग सुन रहा हूँ यूट्यूब पे तो सिंपली हाइड करके सॉन्ग सुन सकता हूँ और मैं दूसरा काम भी कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। और अगर आपको यहाँ पर जो है फुल स्क्रीन करना है, कुछ इस तरीके से टैप कीजिए और यहाँ पर फुल स्क्रीन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है आप प्रेस कीजिए, इसको कीजिए और यहाँ पर आपका जो है यूट्यूब पे प्ले होने लगेगा। तो कुछ इस तरीके से आप जो है पिक्चर इन पिक्चर मोड का भी जो है सहारा ले सकते हैं। इवन यहाँ पर जो है आपको स्क्रीनशॉट का भी शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ पर पावर बटन और साथ साथ होम बटन दोनों को एक साथ आपको प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस कीजिएगा और यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट हो जाएगा। और स्क्रीनशॉट में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप जो है कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं जो है ड्रॉ करना चाहता हूँ, अगर मैं यहाँ पर मैं ड्रॉ कर सकता हूँ। इवन यहाँ पर स्केल का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पर जो है लाइन वगैरह अगर खींचना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर स्केल है और मैं लाइन खींच रहा हूँ तो ये देखिए यहाँ पर काफ़ी ईजिली, मैं ब्लैक से करके दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिए काफ़ी ईजीली जो है मैं लाइन एकदम सीधा लाइन खींच सकता हूँ। इवन यही नहीं, यहाँ पर और भी फीचर दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर जो आप टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, इस पर टैप कीजिएगा। टैप करने के बाद यहाँ पर जितने भी टेक्स्ट है आप देख पाएंगे, आप इस पे जो है प्रेस एंड होल्ड कीजिए और यहाँ पर आप इनको जो है कॉपी कर सकते हैं, ट्रांसलेट कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपके यहाँ पर जो देखने को मिल जाते हैं। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट से आप काफ़ी कुछ कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यही नहीं, अगर आपको सेव करना है तो यहाँ पर कहाँ सेव करना चाहते हैं, फाइल्स में या फिर फोटोज़ में, आप जहाँ भी सेव करना चाहते हैं वहाँ सेव कर सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर जो है सीरी को एक्टिवेट किए हुए हैं, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर जो है सीरी को एक्टिवेट कर दिया है, यहाँ पर टर्न ऑन करता हूँ सीरी को और यहाँ पर जो है ऑडियो वगैरह शेयर करता हूँ, तो आप सीरी से भी कर सकते हैं, hey Siri take a screenshot. तो देखिए यहाँ पर सीरी ने स्क्रीनशॉट ले लिया। तो सीरी को एक्टिवेट करके आप यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर फीचर दिया है। इवन यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्ड का भी फीचर दिया गया है। कंट्रोल पैनल को नीचे कीजिएगा तो यहाँ पर पहले तो आपको शो नहीं होगा। आपको अगर स्क्रीन रिकॉर्ड करना है तो आपको सेटिंग्स पर आना पड़ेगा, एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन में आना है, सॉरी एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन में कंट्रोल सेंटर के ऑप्शन में आना है। कंट्रोल सेंटर के ऑप्शन में आने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पर देखिए आपको स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर जो है इसको ऐड कर लीजिएगा, ऐड कीजिए, यहाँ पर जो आपका कंट्रोल सेंटर में आ जाएगा और यहाँ पर आप टैप कीजिए और देखिए थ्री टू वन गो, और यहाँ पर आपका जो है स्क्रीन रिकॉर्ड होने लगेगा। जो भी आप एक्टिविटी कीजिएगा, जो भी कीजिएगा, यहाँ पर जो स्क्रीन आपका रिकॉर्ड हो रहा है। स्टॉप करने के लिए यहाँ पर प्रेस कीजिए और ये देखिए यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्ड हो गया। इवन यहाँ पर जो आप सेटिंग्स में जाकर वॉइस वगैरह जो भी आप करना चाहते हैं वो आप कर डाल सकते हैं और डिलीट करना है तो यहाँ से आप जो है वीडियो को डिलीट भी कर सकते हैं।
और यही नहीं, आप यहाँ पर कंट्रोल पैनल में अपने हिसाब से बहुत सारे शॉर्टकट ऐड कर सकते हैं। आपको सिंपली सेटिंग्स पे आना है और यहाँ पर जो है कंट्रोल सेंटर पे आ जाना है। और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे आपको शॉर्टकट बटन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट हो गया, अलार्म हो गया, यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन वगैरह हो गया, टेक्स्ट साइज वगैरह हो गया, वॉइस मेमो हो गया, ये सब आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और जैसे ही आप ऐड पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर जो है कंट्रोल सेंटर में ऐड हो जाएगा। टेक्स्ट साइज यहाँ पर काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है फीचर दिया गया है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर जो है काफ़ी छोटे छोटे आपको टेक्स्ट देखने को मिल रहे होंगे। अगर मैं यहाँ पर टेक्स्ट साइज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर टेक्स्ट साइज को बढ़ा देता हूँ और यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है टेक्स्ट साइज बढ़ चुका है। यही नहीं, आप यहाँ पर देखिएगा टेक्स्ट साइज में आपको दो तरह के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक तो है ऑल ऐप का ऑप्शन देखने को मिलता है, एक तो है सिंगल ओनली का ऑप्शन देखने को मिलता है। सिंगल ओनली सिलेक्ट कीजिएगा तो ये सिर्फ और सिर्फ आपका यहाँ पर जो है इसी वाले ऑप्शन में जो है टेक्स्ट साइज बढ़ाएगा। मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो है सिंगल ओनली अगर मैं करता हूँ तो सेटिंग्स ओनली का यहाँ पर जो है आपका टेक्स्ट साइज बड़ा होगा। मैं यहाँ पर जो है सेटिंग्स ओनली का टेक्स्ट साइज बड़ा कर देता हूँ जिससे आपको जो है यहाँ पर अच्छे से दिखाई दे। और यहाँ पर अगर मैं दिखाता हूँ तो बाकी देखिए यहाँ पर सारे एप्लीकेशन के जो टेक्स्ट है वो सेम है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अगर मैं इसका बढ़ाना चाहता हूँ तो यहाँ पर क्लिक करके मैं यहाँ पर जो है सिंगल ओनली करता हूँ और यहाँ पर मैं चाहूँ तो इसका भी टेक्स्ट साइज जो है यहाँ पर इंक्रीज कर सकता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो है टेक्स्ट साइज इंक्रीज हो गया। तो यहाँ पर जो है पर्टिकुलर आप जो है किसी भी एप्लीकेशन का टेक्स्ट साइज जो है बड़ा कर सकते हैं। नेक्स्ट भी बात करें, अगर आप होम स्क्रीन को कस्टमाइज करना चाहते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। आपको कहीं पर भी खाली जगह पर प्रेस एंड होल्ड करना है और यहाँ पर देखिए आपको जो है होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर माइनस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप माइनस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए आपको रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से जो है इसको डायरेक्टली रिमूव कर सकते हैं। और किसी भी विजिट्स को ऐड करना है या फिर ऐप को ऐड करना है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको विजिट्स देखने को मिल जाता है। पर्टिकुलर किसी भी एप्लीकेशन का विजिट आपको चाहिए उस एप्लीकेशन को सिलेक्ट कीजिए और वहाँ पर विजिट्स आपको देखने को मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये विजिट्स मुझे ऐड करना है या फिर ये, तो सिंपली मैं यहाँ पर ऐड पे क्लिक करूंगा और ये देखिए यहाँ पर जो है ऐड हो जाएगा। और आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, अपने हिसाब से कहाँ पर रखना है कहाँ पर नहीं रखना है। इवन यही नहीं, आपको यहाँ पर जो है शॉर्टकट नोट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप साइड से कुछ इस तरह स्लाइड करते हैं तो देखिए यहाँ पर शॉर्टकट नोट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप जो है शॉर्टकटली कुछ अपना नोट करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है नोट करके रख लीजिए। और अगर आपको न्यू करना है तो यहाँ पर जो है आप थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर शेयर कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर जो है क्लिक कीजिएगा और आपका न्यू आ जाएगा। और यहाँ पर भी आप यहाँ पर जो है ऐड कर सकते हैं पेंसिल पे क्लिक करके। यहाँ पर जो है कीबोर्ड पे अगर चाहिए तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, आप जो है कीबोर्ड से भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको डन करना है डन भी कर सकते हैं, पेस्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आप देखिए अगर आपको पुराना वाले में शिफ्ट होना है तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप स्लाइड करके जो है ओल्ड वाले में जो है आ सकते हैं, ओल्ड वाला जो भी आपने जो है नोट रखा होगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है, डन हो जाए डन कीजिए और यहाँ पर ये साइड हो जाएगा।
और फिर से लाना है कुछ इस तरीके से लाइए और देखिए यहाँ पर ओल्ड वाला भी आपको देखने को मिल जाएगा। और डिलीट करना है तो यहाँ पर देखिए आपको जो है डिलीट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट भी बात करें तो यहाँ पर आपको मल्टीटास्किंग यानी स्प्लिट स्क्रीन का भी फीचर देखने को मिल जाता है। आप एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए, उसके बाद आपके यहाँ पर जो ऊपर की तरफ थ्री डॉट देखने को मिलेगा, आप इस पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन जो आपका साइड खिसक जाएगा। उसके बाद आप जो है दूसरा एप्लीकेशन ओपन करना चाहते हैं ऐसे क्लिक कीजिए और यहाँ पर ओपन कर लीजिए और देखिए यहाँ पर जो है आपका स्प्लिट स्क्रीन हो जाएगा। आप यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं, स्प्लिट स्क्रीन का मजा उठा सकते हैं। यही नहीं, आप यहाँ पर जो है टोटल तीन एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। जी हाँ, आपको यहाँ पर क्या करना है, सेकंड वाले एप्लीकेशन को आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर देखिए आप थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद साइड वाला ऑप्शन सबसे उसको सिलेक्ट कर लीजिए और ये देखिए यहाँ पर जो है ये एप्लीकेशन के ऊपर आ जाता है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसको जो है साइड की तरफ खसका सकते हैं या फिर आप यहाँ पर जो है देखिए यूट्यूब एप्लीकेशन के ऊपर जो थ्री डॉट है आपको फिर से इसको क्लिक करना है और यहाँ पर जो है फिर से बीच वाला क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दोनों एप्लीकेशन साइड साइड खिसक गए हैं। अब यहाँ पर मैं सफारी को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए दो एप्लीकेशन है, बट आप तीसरा एप्लीकेशन लाना चाहते हैं तो साइड से कुछ इस तरीके से कीजिए और देखिए यहाँ पर तीसरा एप्लीकेशन भी आ जाएगा और तीसरा एप्लीकेशन का भी आप मल्टीटास्किंग वगैरह कर सकते हैं और ये आप जो है कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर जो एग्जिट होना है तो यहाँ पर जो है तीसरा एप्लीकेशन को कुछ इस तरीके से साइड कर दीजिए और यहाँ पर जिस भी एप्लीकेशन में आप एग्जिट होना चाहते हैं कुछ इस तरीके से कीजिए और यहाँ पर तीसरा एप्लीकेशन आपका फिर भी स्प्लिट स्क्रीन में बना हुआ रहेगा। होम बटन को प्रेस कीजिए और यहाँ पर बिल्कुल ही बैक हो जाएगा। और अगर आप होम बटन को डबल बार प्रेस करते हैं या फिर यहाँ पर जेस्चर्स के थ्रू लेते हैं तो यहाँ पर देखिए एक स्प्लिट स्क्रीन आपको दिखेगा। आप यहाँ पर जो कुछ इस तरीके से इसको स्वाइप अप भी कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज बात करें, अगर आप यहाँ पर जो है कोई भी वेबसाइट वगैरह रीड कर रहे हैं और आप चाहते हैं आपके लिए कोई ये वेबसाइट रीड कर दे तो आईपैड आपके लिए वो रीड कर देगा। आपको डबल फिंगर से कुछ इस तरह से स्वाइप डाउन करना है और यहाँ पर देखिए जो है ये ऑटोमेटिकली रीड करना स्टार्ट कर देगा। यहाँ पर जो है आपको स्पोक कंटेंट बोलकर और फीचर देखने को मिल जाता है जिससे ये ऑटोमेटिकली आपका रीड करेगा। और अगर आप यहाँ पर जो है कोई भी पर्टिकुलर पॉइंट रीड करवाना चाहते हैं आप सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर वो पर्टिकुलर पॉइंट को जो है रीड करेगा। आपको कैसे इसे एक्टिवेट करना है, सिंपल है, आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, उसके बाद आपको यहाँ पर जो एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पर आप देखिएगा आपको जो है स्पोक कंटेंट बोलकर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर आएगा और यहाँ पर इन दोनों को एनेबल कर दीजिएगा और उसके बाद आप जो है डबल फिंगर से जैसे ही स्वाइप डाउन कीजिएगा यहाँ पर जो ये रीड करना स्टार्ट कर देगा और ये कहीं पर भी किसी भी एप्लीकेशन में ये बड़ी आराम से वर्क कर लेता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और आप यहाँ पर जो है स्पीक को फास्ट भी कर सकते हैं, वॉइस को भी चेंज वगैरह कर सकते हैं। ये सब जो आपको फीचर देखने को मिलता है। यही नहीं, एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन में आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे जूम वगैरह दिया गया है, यहाँ पर जो है ऑडियो वगैरह देखने को मिल जाता है, टच ऑप्शन देखने को मिलता है जहां पर जो है आप इसको एनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पर एक बटन आ जाता है जिसकी हेल्प से आप काफ़ी कुछ जो है नेविगेशन वगैरह नोटिफिकेशन सेंटर को नीचे ला सकते हैं और यहाँ पर जो है अप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है कस्टम वगैरह यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर जो है पिंच वगैरह करके यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके क्या क्या करना चाहते हैं ऐड भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, इसको आप जो है खुद से देख लीजिएगा क्या क्या फीचर दिए गए।
इवन यहाँ पर देखिए आपको जो है सिंगल टैप में क्या देखने को मिलता है, डबल टैप में आप यहाँ पर जो है कुछ ऑप्शन एनेबल कर सकते हैं, जिससे इसको डबल टैप करके आप उस ऑप्शन को जो है डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, लॉन्ग प्रेस करके भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है क्रिएट न्यू जेसस पे क्लिक कीजिएगा तो आप अपना खुद का भी जेसस वगैरह यहाँ पर जो है क्रिएट भी कर पाइएगा। और आप चाहे यहाँ पर सिंगल टैप को भी अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। और यही नहीं, यहाँ पर देखिए आपको डिवाइस में भी काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर लॉक हो गया, रोटेट हो गया, ये सारे फीचर आपको यहाँ पर जो और भी मोर वगैरह देखने को मिलते हैं। तो आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं टच वगैरह का। बाकी ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एप्पल रिमोट वगैरह देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जो है स्विच कंट्रोल वगैरह देखने को मिलता है। और यहाँ पर देखिए काफ़ी कमाल का एक ऑप्शन देखने को मिलता है हेयरिंग डिवाइस का। बेसिकली अगर आपने यहाँ पर जो है ब्लूटूथ हेडफोन वगैरह लगा कर रखा है तो आप सिंपली इसके साथ कनेक्ट कर दिए और डिवाइस को कहीं पर भी रख दीजिए। अगर किसी का जासूसी करना है, चार फ्रेंड बात कर रहे हैं, आप सुनना चाहते हैं वो मेरे बारे में क्या बात करना है, तो आप डिवाइस को आप वहीं पर छोड़ दीजिए और यहाँ पर ब्लूटूथ हेडफोन को कनेक्ट करके रखिए। यहाँ पर जो है आपके फ्रेंड वगैरह जो भी बात करेंगे आईपैड के थ्रू आपके हेडफोन में वो साउंड जाएगा और आप जो है उनके सारे साउंड को सुन पाइएगा। तो काफ़ी मज़ेदार यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है जिसे आप जासूसी वगैरह कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पर जो है आपको और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट का फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है आप एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने जो है एक सेलेक्ट करके रखा है कलर फिल्टर, आप चाहें तो यहाँ पर कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर जो है होम बटन को तीन बार प्रेस करता हूँ, एक दो तीन, तो यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर जो है ये ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और इवन यहाँ पर जो है मैं फिर से एक दो तीन करता हूँ तो देखिए कलरफुल हो जाता है। और इवन यही नहीं, यहाँ पर जो है आप और भी बहुत सारे टास्क को ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है ट्रिपल क्लिक करके होम बटन के शॉर्टकट का मजा उठा सकते हैं। यहाँ पर फिर से मैं एक दो तीन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए जो है दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, आप दोनों में से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर जो है वो ऑप्शन आपका जो है एनेबल हो जाएगा। फिर से मैं एक दो तीन करता हूँ और यहाँ पर जो है एक दो तीन करते ही यहाँ पर जो है कलर फिल्टर अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो कलर फिल्टर हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर जो एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट का मजा उठा सकते हैं। और यही नहीं, यहाँ पर सबसे नीचे की तरफ आपको प्री ऐप सेटिंग्स का भी फीचर देखने को मिलता है। प्री ऐप सेटिंग्स में आएगा तो यहाँ पर जो है किसी भी एप्लीकेशन को आप ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ पर जो है हॉटस्टार को, हॉटस्टार को ऐड करने के बाद यहाँ पर हॉटस्टार में अगर मैं आता हूँ तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे कस्टमाइज कर सकता हूँ, जैसे कि बोल्ड टेक्स्ट वगैरह हॉटस्टार का यहाँ पर चेंज कर सकता हूँ और भी बहुत सारे डिफॉल्ट टेक्स्ट वगैरह यहाँ पर मैं जो है खुद से यहाँ पर कर सकता हूँ। और इवन हॉटस्टार में वो सारे चेंजेस हो जाएंगे और बाकी सारे एप्लीकेशन में कोई भी जो है आपका इफेक्ट नहीं पड़ेगा, सिर्फ हॉटस्टार में ही वो जो है चेंजेस होगा। नेक्स्ट चीज बात करें तो आपको यहाँ पर सफारी में काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। सफारी में अगर आप कोई भी वेबसाइट वगैरह ओपन किए हुए हैं तो यहाँ पर देखिए वेबसाइट का नाम आता है। अगर आपको यहाँ पर जो है इसको ऊपर करना है ऊपर की तरफ कीजिए और यहाँ पर देखिए वेबसाइट जो है हट गया। अब यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे सीमलेस एक्सपीरियंस आप यहाँ पर जो है कर पाएगा। और यहाँ पर दोबारा से लाना है तो जस्ट यहाँ पर टैप कीजिए और यहाँ पर दोबारा से आ जाएगा। इवन यही नहीं, यहाँ पर देखिए कोई भी वेबसाइट वगैरह अगर आपने ओपन किया हुआ है तो कुछ इस तरीके से ओपन होता है, यहाँ पर साइड बाय साइड करके रहता है, जिसे रीड करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो यहाँ पर देखिए आपको जो है दो ए दिया गया है, आप इसे प्रेस एंड होल्ड कीजिए होल्ड करते ही यहाँ पर देखिए ये जो है एकदम अलाइन हो जाता है और उसके बाद आप यहाँ पर जो है बड़े आराम से इसको रीड कर पाइएगा, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। इवन यही नहीं, यहाँ पर जो आप सफारी के थीम को भी चेंज कर सकते हैं, जिसके आप यहाँ पर देख पाएंगे। यहाँ पर मैंने थीम को चेंज करके रखा है। आप यहाँ पर एडिट पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे थीम दिए गए हैं, जो भी आप सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पर जो है डन कीजिएगा, वो आपका डन हो जाएगा। इवन यही नहीं, यहाँ पर आप जो क्लिक करके कोई भी वेबसाइट में स्विच हो सकते हैं। इवन यहाँ पर जो आप किसी को भी सेव करना चाहते हैं, यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको जो है ऐड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर न्यू एम्प्टी ग्रुप बोल के ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके आप इसको ऐड कर सकते हैं। और अगर आप पढ़ाई वगैरह करते हैं तो डायरेक्टली आप इस पर क्लिक करके जो है डायरेक्टली उस वाले वेबसाइट पे जो है जा सकते हैं और डायरेक्टली पढ़ सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है जब यहाँ पर आइएगा तो यहाँ पर आपको जो है ये ऑप्शन न्यू वाला ग्रुप देखने को मिल जाएगा। आप डायरेक्टली क्लिक करके वो वेबसाइट पे जा सकते हैं, आपको बार बार टाइप करने की जरूरत नहीं। नेक्स्ट चीज बात करें, अगर आप यहाँ पर सफारी से कोई भी इमेज डाउनलोड करते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने जो है डाउनलोड करके रखा हुआ है, बट आपको ये जो डाउनलोड इमेज है ये आपको फोटोज़ में देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, और अगर आप यहाँ पर जो है फाइल्स पे आते हैं, फाइल्स पाने के बाद यहाँ पर डाउनलोड ऑप्शन होगा, यहाँ पर रहेगा, तो यहाँ पर देखिए आपको जो है फोटो शो करेगा। तो कैसे आप यहाँ पर जो है इस वाले फोटो को फोटो सेक्शन में ले जा सकते हैं, तो सिंपल है, आपके यहाँ पर जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके का। आपको इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। एक जो है सेव इमेज और एक जो है सेव टू फाइल। तो आपको यहाँ पर सेव इमेज पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव इमेज पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आप देखिए फोटोज़ में अगर मैं आ जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए फोटोज़ में वो इमेज जो है आ चुका है। इवन अगर मैं दिखाऊँ यहाँ पर फोटोज़ में जितनी इमेज है ये आपको जो है फाइल मैनेजर पे देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो है अगर मैं फाइल्स पे आता हूँ, यहाँ पर देखिए फाइल्स में ये फोटोज़ देखने को नहीं मिलेंगे। तो आप कैसे जो है इन फोटोज़ को फाइल में ले जा सकते हैं, तो सिंपल है, आपको यहाँ पर जो है फोटो को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो भी इमेज आप जो है ले जाना चाहते हैं फाइल में उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो है आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एरो का, आपको इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको जो है नीचे की तरफ सबसे ऑप्शन देखने को मिलता है सेव टू फाइल का। तो आप यहाँ पर सेव टू फाइल कीजिएगा, ये जो है फाइल में चल जाएगा। या फिर अगर आप एक इमेज लेना चाहते हैं तो एक इमेज को सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आपका एरो देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आइए और यहाँ पर देखिए आपको जो है फिर से सेव टू फाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए फाइल का ऑप्शन आ जाएगा। और कहाँ पे आपको डालना है, आपको डाउनलोड पे डालना है या फिर माई आईपैड पे डालना है, तो माई आईपैड को सिलेक्ट कीजिए, सेव कीजिए। और यहाँ पर अगर मैं फाइल्स पे आता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो है ये इमेज आ चुका है। कहाँ गया, तो ये रहा ये इमेज, देखिए फाइल्स पे आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं। इवन अगर मैं इस इमेज को गलती से डिलीट कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पर गलती से डिलीट हो ही सकता है, डिलीट करने के बाद भी आप इस इमेज को रिकवर कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है क्लिक करना है, ये देखिए यहाँ पर जो है फाइल्स पे क्लिक करना है, ये फाइल्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए रिसेंट डिलीट का ऑप्शन है, इस पर जाइएगा तो जो भी आपने डिलीट किया होगा आप उनको जो है सिलेक्ट करके यहाँ पर जो है उनको रिस्टोर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए रिकवर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये सिर्फ आपको फाइल्स में ही देखने को नहीं मिलता, ये आपको फोटोज़ में भी देखने को मिलता है। अगर फोटोज़ में जाता हूँ और यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं जो ये वाला डिलीट कर देता हूँ, इसको मैं जो है डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद अगर मुझे इसको दोबारा से रिकवर करना है, यहाँ पर फोटोज़ पे क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पर देखिए रिसेंट डिलीट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ से मैं जो है इसको रिकवर कर सकता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर जो है डिलीट भी कर सकते हैं, रिकवर भी कर सकते हैं। इवन यहाँ पर फोटोज़ को अगर आप यहाँ पर फाइल मैनेजर में सेव करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। फाइल मैनेजर के कुछ वीडियोज़ या फिर फोटोज़ को आप यहाँ पर जो है फोटोज़ में लाना चाहते हैं तो वो भी आप ला सकते हैं। नेक्स्ट भी बात करें तो यहाँ पर आपको डार्क मोड का भी फीचर देखने को मिल जाता है। सेटिंग्स पे जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर सीधे आ जाना है इसके डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन पे और यहाँ पर देखिए डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिससे यहाँ पर जो है डार्क हो जाएगा। अब आप इसे जो है काफ़ी ईजी तरीके से यूज़ कर पाएगा। बट अगर आप यहाँ पर देखिएगा ब्राइटनेस का ऑप्शन दिया गया, ऑटो ब्राइटनेस डिसेबल एनेबल का ऑप्शन नहीं दिया गया। ऑटो ब्राइटनेस डिसेबल करने से क्या होता है, आपका बैटरी काफी ज्यादा सेव होता है, क्योंकि यहाँ पर जो है काफी कंडीशन में आपको जो है ऑटो ब्राइटनेस का जरूरत नहीं पड़ता है, आप अपने हिसाब से जो है ब्राइटनेस को एडजस्ट करते हैं। तो सिंपल इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर आ जाना है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन में। उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऑप्शन पे आएगा। आने के बाद सबसे नीचे आपको यहाँ पर जो है ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इसे डिसेबल कर देना है। जैसे आप इसे डिसेबल कीजिएगा आपका ऑटो ब्राइटनेस जो है यहाँ पर डिसेबल हो जाएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है, मैं लाइट कर लेता हूँ फिलहाल अभी के लिए। उसके बाद यहाँ पर और एक चीज़ फीचर की बात करें तो अगर यहाँ पर आपका आईपैड लॉक है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है आपका बड़े आराम से जो है कंट्रोल सेंटर नीचे आ रहा है, नोटिफिकेशन पैनल नीचे आ रहा है। तो कैसे आप इसे डिसेबल कर सकते हैं, तो सिंपल है। पहले जो है मैं यहाँ पर चाहता हूँ सेटिंग्स पे, सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर टच आईडी एंड पासकोड पे आ जाना है और यहाँ पर आप अपना पासवर्ड दे दीजिएगा। देने के बाद यहाँ पर आप जो है फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं। मैंने दो फिंगरप्रिंट ऐड किया है, मल्टीपल फिंगरप्रिंट आप चाहे तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। नीचे की तरफ आइएगा तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन एक्टिविटी डिसेबल का, जहाँ पर आप जो है कंट्रोल सेंटर को डिसेबल कर सकते हैं और यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन सेंटर को डिसेबल कर सकते हैं। इवन लॉक स्क्रीन में मैं सीरी को भी नहीं रखना चाहता तो मैं सीरी को भी यहाँ पर डिसेबल करना चाहूँगा, जिससे यहाँ पर जो है कोई भी लॉक स्क्रीन में सीरी को एक्टिवेट करके यहाँ पर जो है कुछ काम ना कर पाए। बाकी यहाँ पर जो है आपको और क्या क्या जो है डिसेबल करना है आप यहाँ से कर पाइएगा, जिससे लॉक स्क्रीन में वो सब चीज़ यूज़ नहीं होगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर लॉक है, अब यहाँ पर देखिए जो है कंट्रोल सेंटर नीचे नहीं आ रहा है, नोटिफिकेशन पैनल नीचे नहीं आ रहा है, तो ये काफ़ी यूजफुल है। नेक्स्ट बात करें, अगर आप यहाँ पर सफारी में जो है इमेज सर्च कर रहे हैं और आप चाहते हैं मल्टीपल इमेज डाउनलोड करना है एक बार में, तो ये भी आप कर सकते हैं। आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर जो है बस उसके बाद जो है सेलेक्ट करते रहना है। यहाँ पर जो भी इमेज आप जो है यहाँ पर मल्टीपल तरीके से डाउनलोड करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो होम बटन को प्रेस करना है, उसके बाद यहाँ पर जो है फाइल मैनेजर को ओपन करना है और यहाँ पर ले आकर जस्ट ड्रॉप कर देना है और ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है डाउनलोड हो जाएगा वो सारे इमेज। तो ये काफ़ी ईजी प्रोसेस है मल्टीपल इमेज डाउनलोड करने का। इवन यहाँ पर जो आप इमेज को पीडीएफ फाइल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जी हाँ, खुद के पीडीएफ फाइल बना सकते हैं इमेजेस के। आपको सिलेक्ट एंड होल्ड करके रखना है और यहाँ पर देखिए क्रिएट पीडीएफ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको जस्ट क्लिक करना है।
और यहाँ पर आपका जो पीडीएफ है वो जो है क्रिएट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अब यहाँ पर पीडीएफ क्रिएट होने के बाद आप सिंपली जो है इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए ये जो पीडीएफ क्रिएट हुआ कि नहीं, तो देख लेते हैं यहाँ पर जो है पीडीएफ क्रिएट हुआ कि नहीं कोई, तो शायद यहाँ पर जो है हो चुका है। अगर नहीं हुआ होगा तो कोई बात नहीं, आप दूसरी बार भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए, क्रिएट पीडीएफ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपका पीडीएफ क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद इसको ओपन कीजिए, देखिए यहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में जो है ओपन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पे आप क्लिक करके जो है यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इनसाइट फ्रॉम फाइल आप यहाँ पर जो है क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो भी फाइल आप इनसाइट करना चाहते हैं, ये देखिए यहाँ पर जो है आपको जस्ट वो सारे फाइल को जो है यहाँ पर सिलेक्ट करना है और ये देखिए यहाँ पर जो आपका पीडीएफ क्रिएट होता रहेगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है। इवन आप जो है पीडीएफ को एडिट भी कर सकते हैं, कोई भी पीडीएफ को एडिट करना है तो वो भी आप बड़ी आराम से ईजिली कर पाएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, आप जो है खुद का पीडीएफ क्रिएट कर सकते हैं इमेजेस का और अपने फ्रेंड को जो है डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं पीडीएफ इमेज। नेक्स्ट भी बात करें, अगर आप यहाँ पर सेटिंग्स पे आएगा, उसके बाद आप अपने अकाउंट पे आ जाइएगा। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पर जो आईक्लाउड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आईक्लाउड का ऑप्शन पे आएगा तो देखिएगा आपका जो आईक्लाउड है वो सिर्फ और सिर्फ पाँच जीबी डेटा दिया जाता है। जी हाँ, आईक्लाउड में सिर्फ और सिर्फ पाँच जीबी डेटा है। और मैंने स्टोर पर जाइएगा तो यहाँ पर जो आप स्टोर्स को मैनेज कर पाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और आपको यहाँ पर जो है आईक्लाउड को और जो है यहाँ पर जीबी बढ़ाना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, बट यहाँ पर मंथली चार्जेस आपको लगेगा सेवेंटी फाइव रुपीज़ जो है आपको मंथली देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर जो आपका आईक्लाउड अपग्रेड हो पाएगा। तो यहाँ पर जो है काफ़ी कम यहाँ पर जो है जीबी दिया जाता है, सिर्फ पाँच जीबी दिया जाता है, जबकि गूगल का फोटो ड्राइव जो है आपको पंद्रह जीबी का जो है डेटा देता है। तो यहाँ पर मैंने जो है क्या किया है, क्लाउड ड्राइव को जो है बैकअप को ऑफ करके रखा है और फोटोज़ के बैकअप को ऑफ करके रखा है, क्योंकि यहाँ पर जो क्लाउड ड्राइव है अगर मैं वहाँ पर बैकअप ऑन करके रखता हूँ तो बैकअप होता रहेगा, जिससे मेरा क्लाउड ड्राइव जो है काफ़ी जल्दी जो है भर जाएगा। और यहाँ पर जो है जो मुझे इंपॉर्टेंट नहीं है उनको मैं बेकार का क्लाउड में क्यों यहाँ पर करूँ, तो इसका सिंपल सॉल्यूशन है। अगर आप जो है सिंपली फ़ोटोज़ वगैरह या फिर डॉक्यूमेंट वगैरह को जो है क्लाउड पर रखना चाहते हैं तो उनको आप अलाउ दे सकते हैं, या फिर अगर आप सिर्फ फोटोज़ को चाहते हैं जो क्लाउड फोटोज़ वीडियोज़ वगैरह जो आपके क्लाउड पे अपलोड होते रहे, तो इसका सिंपल सॉल्यूशन है। आपको क्या करना है, आपको ऐप स्टोर पे आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है गूगल फोटो, जी हाँ, यहाँ पर जो है आपको गूगल फोटो सर्च कर लेना है। गूगल फोटो सर्च कर लीजिएगा, ये वाला गूगल फोटो आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आप अपने जीमेल आईडी से जो है लॉगिन हो जाइएगा। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर जो अलाउ वगैरह दे दीजिएगा। देने के बाद यहाँ पर जितने भी आपके फोटोज़ वगैरह होंगे उनके बैकअप जो है गूगल फोटोज़ में आ जाएंगे। मतलब पंद्रह जीबी का डेटा आपको यहाँ पर फोटोज़ के लिए मिल जाएगा। बाकी आप जो है यहाँ पर जो भी नॉर्मल डेटा वगैरह है आईक्लाउड में आप अलाउ देना चाहते हैं उनका आप दे सकते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, तो इन सब का दे सकते हैं। बाकी फोटोज़ का आप सिर्फ और सिर्फ गूगल ड्राइव में करके रखिएगा, जिससे आपके फोटोज़ वगैरह जो है गूगल ड्राइव में अपलोड होते रहेंगे। पंद्रह जीबी यहाँ पर जो है आपका गूगल ड्राइव का मिलेगा और पाँच जीबी सिर्फ और सिर्फ आपका यहाँ पर लेगा क्या, वो जो है iCloud लेगा सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के लिए। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है आपको मैंने आइडिया दिया, जो कि मैं खुद से दे रहा हूँ, कोई भी नहीं देता है, तो ये भी आप जो है ट्राई कर सकते हैं। सो गाइज ये था iPad OS का फीचर। आई होप आप सभी को iPad OS का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आओ तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर देगा, साथ साथ चैनल पर है चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूं। बाकी जो है इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, यहाँ पर मैं काफी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आप उससे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।